तो चलिए बनाते हैं pasta, जिसके लिए मैंने कुकर के अंदर ऑयल लिया है। हम आज बनाएंगे इंडियन स्टाइल में pasta, चीज़ कॉर्न pasta, वो भी कुकर में। तो उसके लिए ऑयल लिया है मैंने और गैस को ऑन कर दिया है। अब कुकर के अंदर हम कटे हुए प्याज डालेंगे और उसे अच्छे से हम सौते करेंगे। उसके अंदर हम थोड़ा सा नमक डालेंगे। नमक डालकर हम उसे अच्छे से सौते करेंगे। और फिर हम दूसरी सारी सब्जियां या ऐड करेंगे, जिसके अंदर मैंने लिया है गाजर, टमाटर, शिमला मिर्च और मैंने स्वीट कॉर्न भी लिया है जो मैंने फ्रोज़न वाला लिया है। तो ये सारी सब्जियां हम वन बाय वन ऐड करेंगे इसके अंदर। पहले इसे दो तीन मिनट तक हम इसे पहले अच्छे से सौते करेंगे ऑनियन को, उसके बाद हम ये सारी वेजिटेबल्स उसके अंदर ऐड करेंगे। देखिए, पहले मैंने गाजर डाला, उसे हिलाया, अच्छे से सौते करते जाना है और डालते जाना है। उसके बाद कैप्सिकम डालना है, उसे भी सौते करना है। फिर डालेंगे हम उसके अंदर टमाटर, कैप्सिकम और स्वीट कॉर्न। ये सारी चीज़ें हमें इसके अंदर वन बाय वन ऐड करनी है और इसे अच्छे से हमें स्टर करते रहना है। लास्ट में टमाटर भी ऐड कर देते हैं और उसे अच्छे से स्टर करेंगे। और हमेशा इसके अंदर पानी का हमेशा मेज़रमेंट प्रॉपर रखें। पानी अगर प्रॉपर डालोगे तो प्रॉपर से बनेगा। इसके अंदर मसाला ज़्यादा कुछ ऐड नहीं करना है। तो हमने इसके अंदर ऐड किया है लाल मिर्च, तीखी वाली लाल मिर्च ऐड की है। आप जो चाहो सो यूज़ कर सकते हो। और थोड़ा थोड़ी सी हल्दी ऐड करनी है। नमक पहले हमने ऐड किया था तो उस हिसाब से हमें ऐड करना है, कम ज़्यादा आप अपने हिसाब से कर सकते हो।
और दूसरा कोई मसाला ऐड नहीं करना है। यहाँ पर हमें सिर्फ और सिर्फ मैगी मसाला ही ऐड करना है। जो मैजिक मसाला आता है मैगी का, वही ऐड करना है। दो सैशेट मैंने यूज़ किया है क्योंकि मैं थोड़ा सा ज़्यादा pasta बनाने वाली हूँ। आप कम बनाने वाले हो, यानी कि दो कप pasta लेना है आपको, तो आप एक पैकेट मैगी का डाल सकते हो। और दो कप pasta हो तो थ्री फोर्थ कप पानी आपको मेज़र करके अंदर ऐड करना है। नमक स्वाद अनुसार आप ऐड करें और कोई मसाला ऐड करने की ज़रूरत नहीं है हमें इसके अंदर। बस इसे थोड़ा सा हमें कुक करना है, स्टर कर लेना है अच्छे से। उसके बाद हमें अंदर पानी ऐड करना है। इसके अंदर थोड़ा सा हमने विनेगर भी ऐड किया है। विनेगर अगर ना हो तो आप स्किप भी कर सकते हो। बाद में पानी ऐड कर दो और उसे एक उबाल आने तक बॉईल करें अच्छे से। देखिए इस प्रकार से स्टर कर लेना है और उसे उबाल आने तक कुक होने देना है। उबाल आते ही हम इसके अंदर थोड़ा सा टमाटो केचप ऐड करेंगे। मैंने चार चम्मच ऐड किया है, आप अपने ज़रूरत के हिसाब से ऐड कर ले, कम ज़्यादा कर सकते हो। और लास्ट में मैंने pasta ऐड किया है। pasta को पहले अच्छे से वॉश कर ले, उसके बाद इसके अंदर ऐड करें और उसे अच्छे से स्टर करके कुकर को बंद कर लेना है और हमें दो विसल लगा लेनी है। ज़्यादा हमें कुक नहीं करना है। और ये लेस ऑयल होता है, इसके अंदर ज़्यादा ऑयल का यूज़ नहीं होता है। देखिए हमारा कुकर हो चुका है, विसल भी लग चुकी है और जब एयर निकल जाए तभी हमें इसे खोलना है, पहले इसे हमें नहीं खोलना है वरना ये अच्छे से पकेंगे नहीं। देखिए एकदम खिले खिले से बने हैं हमारे pasta. जो लोग डाइट लवर्स हैं, डाइट कर रहे हैं, वो लोग भी ये pasta इजीली खा सकते हैं क्योंकि ये pasta मैंने सूजी वाला यूज़ किया है। आप आटे वाला या रागी वाला pasta भी यूज़ कर सकते हो, सूजी वाला pasta भी डाइट में यूज़ कर सकते हो। और लास्ट में मैंने इसके अंदर घर का बना चीज़ यूज़ किया है, आप मोज़रेला चीज़ का भी यूज़ कर सकते हो। ये चीज़ डालने के बाद हमें दो मिनट के लिए इसे फिर से ढककर कुक करना है ताकि हमारा चीज़ जो है अच्छे से मेल्ट हो जाए। देखिए इस प्रकार से हमें मेल्ट कर देना है। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो मेरी रेसिपी को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरी चैनल को, ऑल नोटिफिकेशन को बेल बेल आइकन को ऑल नोटिफिकेशन पे सेट कर दीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। और अगर आप भी पेज पर देख रहे हो तो वहाँ पे आप मुझे फॉलो कीजिए। देखिए हमारा pasta रेडी है, चीज़ मेल्ट हो चुकी है, तो अब इसे हम अच्छे से हिला देना है और लास्ट में डाल देना है कोरिएंडर। तैयार है हमारा pasta.
देखिए, और इसे हम lunch box में भी यूज़ कर सकते हैं, डिनर में यूज़ कर सकते हैं, वन पॉइंट वन पॉट मील के तरीके भी इसे यूज़ कर सकते हो। लंच, डिनर, स्नैक्स सभी जगह पे ये चलता है। तो ये वन पॉट मील हम lunch box में सजा कर दिखाते हैं आपको, तो lunch box का आइडिया भी आपको आ जाएगा। और अगर फ्रेंड्स आप मेरी रेसिपी बनाते हो, इसे यूज़ करते हो, तो मुझे वो पिक भी शेयर करना ताकि मुझे भी पता चले। और आप कहाँ कहाँ से मेरी रेसिपी को देख रहे हो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा।